अलो प्रेंज रसोई मीना की चरग में आप सभी का स्वागत है आज हम रेश्पी ही लेकर क्या है आप लोगों के बीच लेकिन कुरोना भाइरस के इतना दहसत जो फैल गया है कि सब कोई अदमी घर में रह रहा है और समय पर दवार नहीं मिल रहा है कहीं बच्चे हैं तो कही रेश्पी लेकर क्या है यह सब कोई के लिए है बच्चे भी पी सकते हैं और बड़े भी सकते हैं तो इसका हम क्वांटिटीव बताएंगे पर उससे पढ़ले हम रेश्पी दिखा देते हैं चली तो उसके लिए हम एक औरेंज लिए हैं आप बोलिएगा कि एक ही क्यूं इ अब देना है और चुटकी भाड़ी है एदम चुटकी सुठाएं काला नमक इससे ज्यादा नहीं है और एक छोटा सा पतिला लेंगे और इनमें हम डालेंगे एक कप पानी यह पानी धाई से मिल है तो इनको हम आधा करेंगे करेंगे पांच मिनिट इनको खुब उबाल आन इनको मशीन से निकाल सकते लेकिन मशीन से नहीं निकालना है हम हाथ से निचोड़ेंगे तो आए इनको हम दोनों पाटाई से करेंगे और बीच से इस तरह से हम इनको कट कर लेंगे इस तरह से और देखिए एक कप में हम इनको निकाल लेते हैं ठाल लेंगे हम इस तरह से पाणी आपको दिखाना चाहेंगे तो आप लोग काते हैं फिल्टर का पानी किनारे में में ज्या है इसलिए हम पाणी पानी किए है आपको इधर देखिए हम अच्छे से जूस चाल लिए है अरी का पल और गिया में इनको साइट करते हैं और तेखिए अब इसमें हम काला नमक मिला लें और एक थोड़ी सी एक दाने की गुल की कहां बरावर लिले हैं और पाई ने मिला देते हैं आग के रेश्पी हम आपको बता रहे हैंका तब तक पानी को हम देख लेते हैं तो आइये अब हम गैस के फ्लंद आफ करते हैं और सीधा हम पानी को इसी जूस में डालेंगे तो देखिए वह ना एक संद्रे का जूस पदसम एक कप पाने लिये थे तो कम गए तो आएए को बारबर दोले बारबर धो करके हाद से निचोर लें में निचोरने के बाद एक दिन का डोज है यह बड़े का डोज है देखिए प्राइब नीचे यह बड़े का डोज है बड़ा अदमी कब पीना है जब सब चीज खाना पीना खा करके आप सोने जा रहे हैं उस से में यह एक संत्रे का जूस आई इतना गड़म पानी आपको पी के चुप चाप सो जाना है उसके बाद पानी नहीं पीना है फिर सुबा करना चाहिए तीन दिन का डोज अगर बच्चे यह तीन में आधा कब दीजिएगा तो इस तरह से हम आपको दिखाए तो चलिए आप देखाते हैं करनी करके अगर अच्छा लागे हमारे वीडियो आपको तो एक कमेंट जरूर कर किजिएगा और इसका जो हम वीडियो बना करते थे तो बीमारिया से दूर रहते थे साफ सफाई रखिए घर से ना निकले और भर में इस तरह से लाए जाकर क्या बना कर पीए तो हमारे नए दोस्त फेरेंड है एक सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन प्रेस करने से होगा कि नए नए वीडियो आप लोगों के सबसे पहले देखने के लिए मिलेगा इस तरह से आप बना करके पी करके सुरक्षीत रहिएगा अब पुराने दोस्त फेरेंड है तो शेर लाइक जरू कर दीजिएगा